नमस्कार, टारगेट विद P S Parihar में आपका फिर से स्वागत है। आज बात करते हैं असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन के कट ऑफ के बारे में। आंसर की आने के बाद में कट ऑफ बिल्कुल बदल गया है, पहले जैसा नहीं रहा और विद्यार्थी बहुत परेशान है, बहुत ज़्यादा अंतर आ गया है। उसका रीज़न है कि निगेटिव मार्किंग। तो निगेटिव मार्किंग में विद्यार्थियों ने बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस कर दिए थे। अपने माइंडसेट को विद्यार्थियों ने बना के रख रखा था कि हमको साठ प्रश्न करने हैं, सत्तर प्रश्न करने हैं, लेकिन निगेटिव मार्किंग से ये इतना कम हो गया है कि लगभग तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, यानी कि पैंतीस से लेकर के बयालीस, मैक्सिमम बयालीस के बीच में ये विद्यार्थी सिमट गए हैं। तो ये जो अंतर आया है ये है निगेटिव मार्किंग की वजह से। लेकिन कट ऑफ कितना भी नीचे हो जाए, सिलेक्शन इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हो जाएगा। उसके कई रीज़न हैं। पहली बात तो ये है कि इस बार सीटें बहुत हैं, लगभग साठ हज़ार सीटें हो चुकी हैं और जो सी बी टी वन में जो क्वालिफाई करेंगे वो विद्यार्थी होंगे लगभग नौ लाख। तो नौ लाख विद्यार्थी बहुत ज़्यादा विद्यार्थी होते हैं और इस परीक्षा में जो भाग लिया था विद्यार्थी वो थे टोटल छत्तीस लाख। छत्तीस लाख अभ्यर्थी अपीयर हुए हैं, उसमें से नौ लाख विद्यार्थियों का चयन होना है सी बी टी टू के लिए। और जो पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं वो मुश्किल से दस या बारह लाख पूरे इंडिया में जितने भी जोन हैं सभी में जो कंपटीटर हैं वो केवल दस से पंद्रह लाख। तो आप लोगों का कंपटीशन तो किसी से है ही नहीं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात बता दूं कि जो नए मित्र हैं या नए व्यूअर हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप लोग सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में ये जो बेल आइकन है इसको भी क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी कोई किसी भर्ती के बारे में अपडेट होगी तो उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो ये चैनल आपके लिए है। तो दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे इसके कट ऑफ के बारे में। तो इसमें जो है कट ऑफ जो इसकी है वो बहुत कम जाने वाली है। कम जाने के बावजूद भी आप लोगों का सभी का सिलेक्शन इसमें हो जाएगा, जितने भी विद्यार्थी इसमें पढ़ने वाले हैं सी बी टी वन के लिए। दोस्तों, सी बी टी वन का कोई मतलब नहीं है, ये केवल क्वालिफाइंग है और जो मुख्य परीक्षा आप लोगों की है वो है सी बी टी टू। तो सी बी टी टू ही आपका जो है मेरिट बनाएगी, सी बी टी टू से ही आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके इतने नंबर हैं तो आप लोग जो है अपनी तैयारी करना शुरू कर दीजिए सी बी टी टू, उसमें आप लोग अच्छा से अच्छा परफॉर्मेंस लाने की कोशिश करिए। हाँ, तो दोस्तों, जो असिस्टेंट लोको पायलट की हम लोग पहले बात करते हैं, जैसा कि आंसर की आने के पहले अनुमान लगाया जा रहा था कि इसकी जो कट ऑफ है पचास से पचपन के बीच में रहनी चाहिए जनरल वर्ग के लिए, और पैंतालीस से पचास ओबीसी के लिए, और एससी के लिए चालीस से पैंतालीस। लेकिन तो दोस्तों, जो आंसर की आने के बाद जो कट ऑफ हो रहा है असिस्टेंट लोको पायलट का, वो हो रहा है सामान्य वर्ग के लिए, जनरल के लिए 35 से 38 के बीच में है। तो 90 परसेंट ये संभावना है कि आपका चयन सी बी टी टू के लिए हो जाएगा। और वहीं अगर ओबीसी की बात करें तो 32 से 34। हाँ दोस्तों, ये बहुत कम है, लेकिन उसका रीज़न भी है कि जो बच्चे हैं वो 9 लाख, तो दोस्तों 9 लाख विद्यार्थी जो हैं इसमें पास होंगी, आ, इसलिए इसमें और कंपटीटर भी लगभग इतनी है, जो पढ़ने वाले विद्यार्थी हैं, सीरियसली जो विद्यार्थी हैं वो केवल 8 से 9 लाख ही हैं। तो दोस्तों इसमें जो है चयन आप सब लोगों का इसमें तय है, इसकी आप लोग टेंशन करना बंद कर दीजिए। अगर आप लोग तैयारी करने वाले हैं, कंपटीटर हैं, अगर अगर 3 या 4 सालों से लगातार पढ़ाई कर रहे हैं तो इसमें तो चयन आपका हो जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आपको जो है C B T two, C B T two के लिए आप लोग तैयारी करना अभी से शुरू कर दीजिए। और अब हम लोग बात करते हैं टेक्नीशियन की। तो दोस्तों टेक्नीशियन की जो मेरिट है वो थोड़ा सा ज़्यादा जा रही है। टेक्नीशियन की कट ऑफ जो है सामान्य वर्ग की जो है ये होनी चाहिए 38 से 40। जो विद्यार्थी करके आए हैं इसमें दोस्तों उन्हीं विद्यार्थियों को लिया गया है जिन्होंने कई सारे एग्जाम निकाले हैं। पिछली बार जो एनटीपीसी वगैरह एग्जाम जो एग्ज़ाम हुए थे और जो लोग साइको वगैरह से बाहर हो चुके हैं, विभिन्न परीक्षाओं में ये इंटरव्यू वगैरह दिया है, टाइपिंग वगैरह दिया है, जो कंपटीटर हैं उनसे पूछा गया है, तो उन्होंने इसको बताया है, उन्होंने इस चैनल को बताया है कि कट ऑफ इतनी जानी चाहिए। तो दोस्तों ओबीसी की जो है जानी चाहिए 36 से 38। अगर ओबीसी वर्ग का कोई विद्यार्थी है और उसके 36 से 38 के बीच में नंबर हैं तो वो सीबीटी टू के लिए तैयारी करना अभी से शुरू कर दें। और इसी तरीके की दोस्तों जो एस सी एस टी वर्ग की है, एस सी तो एस सी वर्ग की जो है 33 से 36, तो दोस्तों इतनी कट ऑफ रहेगी। पेपर का स्टैंडर्ड काफ़ी अच्छा था और बहुत आसान तो पेपर नहीं था असिस्टेंट लोको पायलट का और टेक्नीशियन का। तो दोस्तों ये कट ऑफ आप लोग याद रखिए, अगर इसके आसपास हैं तो आप लोग निश्चिंत रहें, टेंशन में ना रहें कि हमारा बहुत कम नंबर है, हमारा चयन नहीं हो पाएगा। तो आप लोगों का जो चयन है वो सुनिश्चित है। और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक अवश्य करें। बहुत बहुत धन्यवाद।